Shahid जैसी फिल्म बनाई है जिसके लिए नेशनल
kareena kapoor की फिल्म आने वाली है बकिंघम मर्डर्स। इस फिल्म का ट्रेलर रिलीज हो चुका है और आज इस फिल्म के प्रमोशन के लिए एक प्रेस कॉन्फ्रेंस रखी गई, जहां पर मीडिया ने फिल्म से जुड़ी टीम से सवाल पूछे। kareena kapoor भी इस इवेंट में मौजूद रही, लेकिन इस इवेंट से अब एक हाईलाइटेड वीडियो सामने आई है जहां पर करीना ब्लश करती नजर आ रही है, हंसती नजर आ रही है और पूरे माहौल में सीटियां और तालियां बज रही है। आखिर क्या हुआ वहां पर कि करीना ने ये रिएक्शन दिया, चलिए जानते हैं। अब क्योंकि करीना वहां पर मौजूद है और मीडिया को भी करीना की चुटकी लेनी थी, क्योंकि करीना इतने समय बाद किसी इवेंट में आई है, यही कारण है कि करीना के पास खड़े फिल्म के डायरेक्टर हंसल मेहता से एक रिपोर्टर ने उनकी फिल्म शाहिद को लेकर सवाल पूछ लिया। अब जैसे ही शाहिद का नाम आया तो लोगों ने करीना पर फोकस कर दिया। सारे कैमरास करीना की तरफ फोकस थे कि शाहिद नाम आते ही करीना का क्या रिएक्शन रहता है। करीना ने भी इस सिचुएशन को बहुत अच्छे से हैंडल किया, लेकिन माहौल तब बन गया जब शाहिद का नाम लेते ही सारे मीडिया वाले तालियां और सीटियां बजाने लगे और ये मोमेंट इस पूरे प्रेस कॉन्फ्रेंस का हाईलाइटेड मोमेंट रहा जो अब सोशल मीडिया पर काफ़ी वायरल हो रहा है।
शाहिद जैसी फिल्म बनाई है जिसके लिए नेशनल अवार्ड मिला है।
कौन सी में?
ये जो मर्डर मिस्ट्री है इसमें एक बहुत सेंसिटिव इशू भी जुड़ा हुआ है, इसलिए मैंने शाहिद का जिक्र किया।
कौन है उसमें?
शाहिद जैसी फिल्म बनाई है जिसके लिए नेशनल अवार्ड मिला है।
कौन सी में?
ये जो मर्डर मिस्ट्री है इसमें एक बहुत सेंसिटिव इशू भी जुड़ा हुआ है, इसलिए मैंने शाहिद का जिक्र किया।
कौन है उसमें?
तो इन दोनों को स्क्रिप्ट के लेवल पे।
ये पहली बार नहीं है जब करीना को लेकर शाहिद के नाम से चुटकी ली गई हो। इससे पहले भी एक इवेंट से रेड कार्पेट का वीडियो वायरल हुआ था जहां पर Shahid Kapoor खड़ा था और करीना शाहिद को पास करते हुए सीधे निकल गई, उन्होंने शाहिद की तरफ देखा तक नहीं। आज भी जब करीना और शाहिद का आमना सामना होता है या दोनों के नाम साथ आते हैं तो न्यूज़ बहुत ज़्यादा बनती है।